राहुल गांदी ने सूमवार को वादा किया कि अगर 2019 में कॉंग्रेस की केंदर में सरकार बनती है तो हर गरीब को न्यूनतम आया की गारंटी दी जाएगी। और भारतिय जनता पार्टी बीजेपी दो भारत बनाना चाहते हैं। नया रायपूर में किसान रैली को सम्भोधित करते हुए राहुल ने कहा जैसे कॉंग्रेस पार्टी ने मनरेगा में एक सौधिन का रोजगार गारंटी करके दिया, सूचना के अधिकार में गारंटी से ब्यूरो क्रेसी के दरवाजे खोले, भोजन का अधिकार गारंटी करके दिया, वैसे ही नियूनतम आमदनी की गारंटी होगी। केंदर में सत्तारूर बीजेपी और प्रधानमंत्री नरेंदर मोधी पर निशाना साधते हुए राहुल ने कहा, पी-एम मोधी और बीजेप को उसका पैसा नहीं मिलता है। पूरा फायदा अने लंबानी की कमपनी को जाता है। कर जमाफी योजना का जिक्र करते हुए कॉंग्रेस अध्यक्ष ने कहा, जब हम विपक्ष में थे, तब भी हम किसानों का कजमाप्र करने की बात करते थे और सरकार में पूछते थे तो सरकार कहती थी कि हमारे पास पैसा नहीं है और हम ये काम नहीं कर सकते।